भारत देश पहली बार वीर बाल दिवस मनाने जा रहा है। वीर बाल दिवस श्री गुरु गोबिंद सिंग साहिब के छोटे साहिब जादों बाबा जोरावर सिंग और बाबा फतेह सिंग जी की लासानी शहादत को समर्पित है। देश के प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने 9 जनवरी 2022 को दशमेश पिता श्री गुरु गोबिंद सिंग साहिब का प्रकाश पर्व मनाते हुए। ये एलान किया था कि गुरु साहिब के साथ और नौ साल के छोटे साहिब जादों जिन्हें जालिम मोगल हुकूमत ने जिन्दा नीवों में चुनवा कर शहीद किया था। इन शूर वीरों की बहादुरी का गौरव मई इतिहास देश के कोने कोने तक पहुँचाने के लिए हर साल 26 दिसंबर को वीर बाल दिवस के रूप में मनाया जाएगा। दिसंबर 1704 में जालिम मुगल सूबेदार वजीर खान द्वारा साहिबजादों और माता गुजरी को अत्यंत ठंड में ठंडे बुर्ज में खैद करके अनेकों तसीहे दिये गए। छोटे साहिबजादों का धर्म परिवर्तन करने के लिए उन्हें कचहरी में पेश किया गया। उन पर जूटे मुकदमे चलाए गए, मौत के डरावे और लालच दिये गए। लेकिन फिर भी जब साहिबजादों ने अपने धर्म में पक्के रहते हुए इसलाम कुबूल करने से साफ इनकार कर दिया, तो सुबाए सरहिंद नवाब वजीर खान ने साहिबजादों को जिन्दा नीवों में चुनवा कर शहीद कर दिया था। सरहिंद में स्थित गुरुद द्वारा फतेहगर साहिब आज भी जालिम मुगल हुकूमत के अत्याचार और साहिबजादों की बहादुरी की गाथा बया कर रहा है। माननीय प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने इस से पहले श्री गुरु गोबिन्द सिंग जी का 350वा प्रकाश पर्व भी भारत वर्ष में शद्धा और भावना से मनाया था। ये भी पहली बार हुआ है कि देश के प्रधान मंत्री द्वारा साहिबजादों के दादा जी नौवे पात्षाह श्री गुरु तेग बहादुर जी का 400वा प्रकाश पर्व उसी लाल किले पर मनाया गया जिस लाल किले से गुरु जी की शहादत का फर्मान सुनाया गया थ देश के प्रधान मंत्री ने लाल किले से भारतवासियों को बताया था कि श्री गुरु तेग बहादुर जी ने तिलक, जनेव और धर्म की आजादी के लिए अपने तीन सेवकों के साथ दिल्ली के चांदनी चौक में बेमिसाल कुर्बानी दी थी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी हमेशा से ही इस बात के धारक रहे हैं कि सिख गुरु साहिबानों की बड़ी कुर्बानियों की जानकारी हर घर तक पहुँचनी चाहिए इसी लड़ी में उन्होंने श्री गुरु नानक देव जी का 550वा प्रकाश पर्व बड़े स्तर पर मनाया था ये भी पहली बार हुआ था कि अलग-अलग देशों की एमबैसियों समस्त भारत के गवर्नरों मुख्य मंत्रियों द्वारा श्री गुरु नानक देव जी का 550वा प्रकाश पर्व मनाया गया यहीं बस नहीं जिन गुरु द्वारों की सेवा संभाल और दर्शनों के लिए सिख कौम रोजाना अरदास करती थी उस महान कार्य की सेवा भी ईश्वर ने देश के प्रधान मंत्री से करवाई जिसके चलते करतारपूर साहिब का कॉरिडोर बना और संगतों को श्री करतारपूर साहिब के दर्शन करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने श्री हरमंदर साहिब में FCR की सुविधा शुरू करवाई जिससे विदेशों में रहने वाले सिक्खों को अपना दस्वंध श्री हरमंदर साहिब पहुचाने में बड़ी सहूलत मिली श्री हेमकुंट साहिब जाने वाली संगतों की सहूलत के लिए रोपवे प्रोजेक्ट का शिला न्यास किया जिससे शद्धालू तीन दिनों की यात्रा कुछ ही घंटों में पूरी कर सकेंगे 1984 के सिक्ख कतले आम के पीडितों को इनसाफ दिलाने के लिए एक नई S.I.T. का गठन करके दोशियों को जेल की सलाखों के पीछे पहुँचाया 1980 के काले दौर में ब्लैक लिस्ट जारी कर जिन सिक्खों को देश आने से रोका गया था उस काली सूची को खत्म करवाया अफगानिस्तान में तालिबान का रा जाने पर सिक्खों को मुल्क छोड़ने के लिए मजबूर होना पड़ा तो प्रधान मंत्री जी द्वारा एर फोर्स के हवाई जहाज भेज कर श्री गुरु गरंथ साहिब तथा सिक्खों को भारत लाया गया प्रधान मंत्री जी आपका धन्यवाद है के वीर बाल दिवस के एतिहासिक समागम द्वारा आपने साहिब जादों की महान शहादत के गौरव मई इतिहास की अलग-अलग भाशाओं में डिजिटल प्रदर्शनी तयार करवा कर भारत के 14,92,000 स्कूलों, पेट्रोल पंपों, मेट्रो स्टेशनों, हवाई यड्डों के साथ-साथ विमिन एंड चाइल्ड विलफेर द्वारा जगे-जगे प्रदर्शित करवा कर संसार भर के लोगों तक पहुँचाने का सरहनी ये कारिय किया है इश्वर आपके ऊपर अपनी अपार कृपा बनाए रखे ताके आप इसी प्रकार देश और कौम की निरंतर सेवा करते रही